हेलो दोस्तों, cooking Hix में आपका फिर से स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही जल्दी में आप बहुत सारे पूरियाँ कैसे तैयार कर सकते हो। एक बहुत ही आसान सा तरीका हम आपको आज की वीडियो में बताएँगे, जिसे आप भी अपने जीवन में ज़रूर उतारेंगे और इसे अपनाएँगे, क्योंकि ये एक मिनट में आप जहाँ पे एक पूरिया बेलेंगे वहाँ पे चार पूरियाँ आपका बनकर तैयार हो जाएगी। तो वीडियो में बने रहिएगा, बहुत ही अच्छा तरीका बताएँगे आज आपको। पालक पूरी की नई recipe है, एकदम से बहुत ही टेस्टी है। बच्चे को लंच में दीजिए, टिफ़िन में दीजिए, या फिर आप शाम के समय गर्मा गर्म सब्जी के साथ इसे नाश्ता में लीजिए। तो यहाँ पे हम आपको बता दें कि सबसे पहले गैस पे आपको एक बर्तन में पानी रखना होगा और इसमें आपको जितने बनाने हैं उस हिसाब से आप इसमें पालक लीजिएगा। तो यहाँ पे हम पालक 250 ग्राम लिए हैं। इसे पानी में अच्छे से पाँच से सात मिनट तक उबालेंगे। इस तरीके से इसे थोड़ा पलट कर जब ये अच्छे से उबल जाएगी तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह का हो जाएगा। तो इसे हम निकाल कर दूसरे किसी बर्तन में डालेंगे और इसे हम अच्छा से ठंडा होने देंगे, पाँच से दस मिनट रहने देंगे। ठंडा होने के बाद इसे हम मिक्सी जार में डालेंगे। साथ में हम यहाँ पे कुछ आप मसाले डाल सकते हो, जैसे अदरक हुआ, लहसुन हुआ, या फिर आप ये सब के स्किप भी कर सकते हैं अगर आप इन मसालों को नहीं खाते हैं तो। सिर्फ आप इसमें हरी मिर्च डाल दीजिए और थोड़ा सा लहसुन पत्ता डाल दीजिए, जैसा कि हम डाले हैं। इस तरीके से करके इसे आप ग्राइंड कर लीजिए, एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लीजिए। पेस्ट तैयार होने के बाद इधर आप 250 ग्राम आटा ले लीजिए और इन आटे में करीब एक चम्मच रिफाइन ऑयल ऐड कर दीजिए मोइन के लिए। और यहाँ पे हम थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। नमक ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हैं अगर आप ज़्यादा नमक नहीं खाते हैं तो। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा नमक डाल दिए ताकि इसका टेस्ट अच्छा आएगा। और जो हमने प्यूरी बनाकर तैयार किया है, पेस्ट बनाकर तैयार किए हैं, उसे हम आटे के साथ मिक्स करेंगे। और अभी हम यहाँ पे पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। पहले हम इसी पेस्ट से आटे को गूँथेंगे। अगर अच्छा से आटा गूँथ गया तो ठीक है, अगर हमें लगेगा कि पानी की और थोड़ा ज़रूरत है तो हम थोड़ा सा पानी अलग से इसमें ऐड करके छींटा मार सकते हैं और आटा को अच्छे से डो तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें आटा का अच्छे से डो तैयार कर लेना है और इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे ताकि आटा जो है अच्छे से सेट हो जाए, जो हमने डो तैयार किया है, तभी पूरियाँ बहुत अच्छा से बनेगी। तो आप छोटी-छोटी लोई बनाकर पूरियाँ बेलते हो, लेकिन यहाँ पे हम आज आपको एकदम से अलग तरीका बताएंगे। तो यहाँ पे आप एक रोटी के साइज़ के आटा लीजिए, उसे गोला बनाइए और आप इसे रोटी के साइज़ के बेलिए, जैसा कि हम आपको बेलकर दिखा रहे हैं। इसी तरीके से आपको बेलना है एक रोटी के साइज़ का।
तो यहाँ पे हम देखिए एक रोटी के साइज़ का बेल लिए हैं। जितना मोटा रोटी रहता है ठीक उतना ही मोटा है ये। तो यहाँ पे हम एक बार में चार पूरियाँ तैयार कर लेंगे। ये देखिए एक चाकू लेंगे और बीच में से कट करेंगे इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए आप जहाँ पे एक पूरिया बेल कर तैयार करेंगे वहाँ पे एक साथ चार पूरियाँ बेल कर तैयार हो जाएगी। तो ये बहुत ही कम समय में आप ढेरों पूरियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसान है और देखने में भी थोड़ा नया लग रहा है, देखने में भी आपको थोड़ा न्यू स्टाइल लग रहा है। तो इस तरीके से आप सारे पूरिया को बेल लीजिए, कट कर लीजिए, बहुत जल्दी बन जाएंगे। इधर फ्राई करने के लिए कढ़ाई में हम ऑयल रखे हैं तेल गर्म होने के लिए। जब तेल गर्म हो जाएगी थोड़ा सा हम आटे में से तोड़ कर डालेंगे तेल में, ताकि पता चले तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, तभी जो पूरिया है वो फूली फूली बनेगी। तो हम एक काम करते हैं, सबसे पहले हम एक पूरिया आपको दिखाते हैं फ्राई करके कि ये अच्छा से गर्म हुआ है या नहीं, फूल रहा है नहीं। तो यहाँ पे देखिए तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है और ये अच्छे से फूल भी रही है। तो इस तरीके से पहले आप भी एक ही डालें, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं डायरेक्ट से दो तीन डाल देते हैं, तेल गर्म नहीं होती है तो पहली जो घानी होती है वो ऐसे ही ख़राब हो जाती है। तो ये सब ना करें, थोड़ा थोड़ा अगर आप ट्रिक्स इस्तेमाल करेंगे तो आपकी भी जो सामानें बनेगी, जो भी आप खाना बनाएंगे उसमें बर्बाद कम होगी और खाना ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से हम दोबारा बार में दो तीन पूरियाँ डालकर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए सब पूरियाँ जो है वो बहुत अच्छे से फूल रही है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से फूल रही है और खाने में तो इतना टेस्टी है, साथ में हेल्दी भी है क्योंकि हमने इसमें पालक ऐड किया है। पालक तो ऐसे भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है। तो इस तरीके से हमने सारे पूरियाँ बेल कर तैयार कर लिए हैं, सब बनकर तैयार है। अब आप इसे गर्मा गर्म परोसे खाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है। बच्चों को लंच में दीजिए। तो पालक पूरी पूरी बनाने के बहुत ही अनोखा तरीका हम आपको बताए हैं। एक साथ में आप बहुत कम समय में ढेरों पूरियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो है ना एकदम से नया तरीका। तो अगर आपको अच्छी लगी है वीडियो तो लाइक बटन दबाइएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपने कभी ऐसा ट्राई किया था पूरी बनाने का तरीका या फिर आपने पहली बार देखा है। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं आपके लिए एक और वीडियो लेकर, नई recipe लेकर। तब तक के लिए आप सबको bye bye, take care, thanks for watch.